ये उसी भारत में बनी बुलेट प्रूफ जैकेट हैं जहां कभी सेना के जवान उस दिन का इंतजार किया करते थे जब ऐसी ही बुलेट प्रूफ जैकेट को वो अपने सीने पर पहन कर दुश्मन का मुकाबला कर पाए पाँच सालों में मेरा भारत कितना बदल गया वैसे हैरान करने वाली बात सिर्फ इतनी सी नहीं है कि भारत में ऐसे हाई क्वालिटी बुलेट प्रूफ जैकेट बन रहे हैं बलकि इस से कहीं उपर है भारत इन जैकेट को सौ से ज्यादा देशों में अब एक्सपोर्ट कर रहा है और भारत के इन खारीदारों में कई यूरोपिये देश भी शामिल है अमेरिका, ब्रिटेन और जर्मनी के बाद भारत चौथा ऐसा देश बन गया है जो राश्ट्रिय मानकों पर ही अंतर राश्ट्रिय स्थर की बुलेट प्रूफ जैकेट बना रहा है और उन्हें एक्सपोर्ट भी कर रहा है ये जैकेट 360 डिग्री सुरक्षा के लिए जानी जाती है अभी तक मानकों के आभाव में भारत गुर्वत्ता पूर्ण जैकेटों को प्राप्त नहीं कर पा रहा था सैन्नेवलों द्वारा लंबे वक्ष से इस उत्पात के लिए गुडवत्ता पूर्ण मानक तयार करने की मांग उठ रही थी 2018 में प्रधान मंत्री मोदी और नीती आयोग के निर्देश के बाद वी आईएस ने बुलेट प्रूफ जैकेट के लिए मानक तयार किये ये जैकेट 700 मीटर प्रती सेकंड की रवतार से आने वाली AK-47 के स्टील कोर बुलेट को जहेलने में सक्षम है ये डायनमिक वेट डिस्ट्रिबूशन जैसी विशेश्टा से युक्त है वाकई मेरा भारत अब कितना बदल गया है